द्रामक साबित हुई माया कैलेंडर की माया, सामाने रहा 21 दिसंबर का दिन, जोतिश वैग्यानिक वा आम आदमी की नजर में दुनिया समाप्ती की बाते हैं कोरी अफवा मंडी चुनाओं में फेराया भाजपा का पर्चम, कॉंग्रेस का हुआ सूपडा साफ, 12 में से 10 वॉल्ट आय भाजपा की खाते में खासकी ट्रस्ट वाबले में आया नया मोड, ट्रस्ट के अजेक्ष ने कहा कि सरकार सहिट सभी विभागों की अनुमती लेकर ही बेची गई है संपत्ती उत्तरी हवाव ने किया मालवा की और रुख, लंबे इंदजार के बाद ठंड ने दिखाये देवर, लोगों ने लिया अलाव और गर्म कपडों का सहारा सिम्रोल घाड पर अंदगती से आ रहे ट्रक ने बाइक सवार को मारी टक कर, भीशन हाथसे में एक की मौके पर हुई बॉन, दूसरा गंभीर रूफ से घायल, बहीं दो अन्य हाथसों में बल्टी स्कूल बस वो ट्रैक्टर ट्रॉली रंची ट्रॉफी मुकाबले के लिए मुंबई वा मज़प्रदेश के खिलाडियों ने जम कर बहाया पसीना, कप्तानों ने किये जीत के अपने अपने दावे, फोलकर स्टेडियम पर जहीर वा आगर कर रहे आकर्शन का केंद्र दिली में युवती के साथ हुए दुशकर्म की घटना को लेकर पूरे तेश भर में गहरा आकरोश है, इसी कड़ी में गुरुवार राज शहर के युवाव ने कैंडल मार्च निकाल कर आरोपी को फांसी देने की मांग थी हिंदी और दक्षेंग फिल्मों के मशूर अभिनेता कमल हासन 11 जनवरी को रिलीज हो रही अपनी फिल्म विश्वरूप के प्रमोशन के लिए इंदौर पहुचे, उनके साथ फिल्म की सारकास्ट भी मौजूद थी गुरू सिंग सभा चिनाव की तारीक जैसे जैसे नस्दीक आती जा रही है वैसे वैसे जनसंबर्ख भी बढ़ता जा रहा है खालसा पैनल ने गुरुबान को जोर शोर से जनसंबर्ख किया इधर खालसा पैनल ने चिनाव में जीत होने की उम्मीद चताई है चुपलिया हाना चराहे पर एक स्कूल बस और बलेरो गाड़ी की आपस में बिढंत हो गई तककर इतनी जोरदा थी कि स्कूल बस सिगनल तोड़ती हुई पल्टी खा गई इधर दुरगटना में दोनों वाहन के चालकों को गंभीर दूप से छोट आई है जिला जेल में परिजनों से मुलाकात के दौरान सजायाफ्ता कैदी ने अपने दो बेटों की बाहों में दम तोड़ दिया दरसल वृतक अपने दो बेटों के साथ जिला जेल में हत्या के आरोप में कैद था शुक्रवार को परिजन तीनों से मुलाकात करने आये थे तभी अचानक प्रिद्ध कैदी ने परिजनों वो अपने बेटों के सामने दम तोड़ दिया प्राथमिक जांच में जिल्च किटसक ने कैदी की मौत का कारण बिमारी बताया है जग्जीवन राम नगर में 30 वर्षिय युवक ने फांसी लगा कर आत्महत्या कर दी हारा की आत्महत्या की कारणों का फिलहाल कोई पता नहीं चल पाया है इधर पुलिस ने मामला दर्च कर जांच शुरू कर दी है इक यात्री को वैन में पैसे और सोना ले जाना भारी पढ़ गया सिटी वैन में यात्री महेंद्र अपने बैग में 109 ग्राम सोने का डला वह 2,82,000 रुपई लेकर जा रहा था रास्ते में वैन में सवार उज्जेन की जेब कतरों ने रुपई वसोने पर हाथ साफ कर दिया शहर में एक नाबालिक किशोर के साथ चाकू की नोग पर अप्राक्रितिक क्रत्य करने का मामला सामने आया है घटना एक सरकारी स्कूल की है मामले में पुलिस ने प्रकरन दर्च कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है कुछ माँ पहले पंधरिना थानाक्षेत्र में हुई एक सिंधी महिला की मौत के मामले में पुलिस ने हत्या का मामला दर्च कर लिया है पोस्मोटम रिपोर्ट में महिला के सर पर चोट लगने और मौच से पहले चारिरिक संबंद बनाय जाने की बात का भी खुलासा हुआ है